हेलो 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 एवरीवन, स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल VigyanShala पर, जहां हम देते हैं आपके सपनों को नई ऊंचाई और नया आकार। तो जैसा कि आप सभी देख पा रहे हैं कि DELHI DSSSB ने एक नोटिफिकेशन निकाला है। इस नोटिफिकेशन के हिसाब से यहाँ पर टोटल वैकेंसी दे रखी है हमको 7236 टोटल वैकेंसीज। देखिए 7236 वैकेंसीज DELHI DSSB ने निकाली है। इस रिक्रूटमेंट के हिसाब से अलग-अलग डिपार्टमेंट की वैकेंसी, वैकेंसी डिटेल, उनका एजुकेशन क्वालिफिकेशन और एग्ज़ाम का पैटर्न यानी कि एग्ज़ाम को लेने का तरीका हर एक डिपार्टमेंट के लिए अलग है। जैसे कि अलग-अलग डिपार्टमेंट है, यानी कि अगर कोई जॉब है, जैसे कि टीजीटी की बात करूँ मैं, यानी कि ट्रेंड ग्रेजुएट टीचर, इसके अलावा एलडीसी की बात करें, असिस्टेंट टीचर, पटवारी, है ना, इस तरह से अलग-अलग डिपार्टमेंट है और हर एक डिपार्टमेंट के लिए वैकेंसी अलग है, एजुकेशन क्वालिफिकेशन अलग है, एग्ज़ाम पैटर्न अलग है। और इन सारे अलग-अलग डिपार्टमेंट का एक नोटिफिकेशन निकला है, इसीलिए ये नोटिफिकेशन थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड है, समझने में थोड़ा कठिन है, लेकिन आपको चिंता करने की कोई ज़रूरत नहीं है। इस वीडियो से आप समझ पाएंगे आसानी से कि आपको जिस डिपार्टमेंट में जाना है उसकी वैकेंसी कितनी है, इसके अलावा उसकी एजुकेशन क्वालिफिकेशन कितनी है और आपका एग्ज़ाम पैटर्न कैसा होने वाला है। तो चलिए इस कठिन चीज़ को आसान बनाते हैं और वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर वीडियो आपको पसंद आता है तो वीडियो को लाइक करेंगे, शेयर करेंगे, सब्सक्राइब करेंगे और बांटेंगे ढेर सारा प्यार और हो जाएंगे इसको समझने के लिए तैयार। चलते हैं हमारी पहली स्लाइड पर। देखिए DELHI DSSB, DSSB मतलब, एक सेकंड जरा कलर चेंज करते हैं, Delhi subordinate service selection board, Delhi subordinate service selection board ने नोटिफिकेशन निकाला है। Advertisement number zero two twenty one, date है 12/5/2021 को ये निकला है। अब सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि ये एप्लीकेशन स्टार्ट कब हो रहा है, तो ये एप्लीकेशन अभी स्टार्ट नहीं हुआ है, ये 25 मई को स्टार्ट होगा, 25 मई को स्टार्ट होगा। और ये ख़त्म कब होगा, यानी कि क्लोजिंग डेट क्या है एप्लीकेशन की, वो है 24 जून। 24 जून 2021 को ये, इसकी क्लोजिंग डेट होगी। तो ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है कि अभी एप्लीकेशन स्टार्ट हुआ नहीं है, अभी सिर्फ नोटिफिकेशन आया है, वो 25 तारीख को स्टार्ट होगा। अब देखते हैं जरा वैकेंसी डिटेल। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं, जैसा कि मैंने बताया कि अलग-अलग डिपार्टमेंट के हिसाब से यहाँ पर अलग-अलग वैकेंसीज हैं। तो सबसे पहले हम डिपार्टमेंट की बात करेंगे, एजुकेशनल डिपार्टमेंट की। देखो यहाँ पर सा, सारे एजुकेशनल डिपार्टमेंट है। अब आप ध्यान से देखेंगे कि पोस्ट और पोस्ट कोड दे रखे हैं यहाँ पर 33, 34, 35, इस तरह से 43, एक और पोस्ट कोड है 47, है ना, वो मैं आगे बताऊंगा। ये सारे के सारे डिपार्टमेंट एजुकेशनल डिपार्टमेंट में आते हैं, है ना, और इसमें अलग-अलग तरह के लिए अलग-अलग टीजीटी की वैकेंसी निकली है, है ना। जैसे कि वो भी अलग-अलग सब्जेक्ट के लिए, जैसे हिंदी के लिए यहाँ पर फीमेल की वैकेंसी भी दी हुई है, मेल की वैकेंसी भी दी हुई, दी हुई है। नेचुरल साइंस की बात करें तो यहाँ पर भी नेचुरल साइंस के लिए मेल और फीमेल की दे रखी है। इस तरह से अलग-अलग सब्जेक्ट के लिए एजुकेशनल डिपार्टमेंट में अलग अलग वैकेंसी है ना, और यहाँ पर रिजर्वेशन के हिसाब से भी आप वैकेंसी देख सकते हैं। इसके अलावा टोटल वैकेंसी यहाँ पर दे रखी है, सारी टोटल वैकेंसी यहाँ पर दे रखी है, है ना। तो अब आपको करना क्या है, आपको क्या करना है, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पे ये है एजुकेशन क्वालिफिकेशन। हर एक पोस्ट के लिए एजुकेशन क्वालिफिकेशन अलग से दिया हुआ है, तो मैं आपको कॉमन कॉमन बता देता हूँ। जैसे कि सबसे पहले हम बात करें, देखिए पोस्ट कोड के हिसाब से मैं बताता हूँ आपको। पोस्ट कोड 33 से लेके 41 तक जो टीचर हैं, देखिए उनकी टोटल पोस्ट है 6258 है ना। अब इनके लिए एलिजिबिलिटी यानी कि एजुकेशन क्वालिफिकेशन यानी कि शैक्षणिक योग्यता क्या होनी चाहिए, बैचलर डिग्री होनी चाहिए रिलेटेड सब्जेक्ट में, है ना। जैसे अगर अभी हमने बात करी, अगर हिंदी के लिए अगर आप अप्लाई कर रहे हो तो हिंदी में आपकी बैचलर डिग्री होनी चाहिए, है ना। इसके अलावा बोल रहा है कि degree diploma in training education, है ना, ट्रेनिंग एजुकेशन में कोई डिग्री डिप्लोमा होना चाहिए। लेकिन इसके अलावा इंपॉर्टेंट बात यह है कि सी टेट, है ना, सी टेट एग्जाम यानी कि central teacher eligibility test exam आपको पास होना बहुत ज़रूरी है। ये तीन रिक्वायरमेंट ये तीन रिक्वायरमेंट टीचर टीजीटी के लिए इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा बात करें असिस्टेंट टीचर, असिस्टेंट टीचर जो कि 42 और 47 में दे रखा है, है ना, पोस्ट कोड 42 और 47 में असिस्टेंट टीचर प्राइमरी के लिए दे रखा है। इसके लिए क्या आवश्यकता है, इसके लिए आपके पास ten plus two intermediate with diploma in elementary education और बैचलर डिग्री, या तो टेन प्लस टू या फिर bachelor degree with diploma in elementary education और सी टेट एग्जाम पास होना बहुत जरूरी है। इसके बाद आपके आ, सामने होगी 43 पोस्ट कोड की वैकेंसी, उसमें है असिस्टेंट टीचर नर्सरी। इसके लिए क्वालिफिकेशन क्या होगा, ten plus two intermediate exam with NTT training and BEd exam pass, है ना। तो ये ये तीनों मैंने यहाँ पर सारे पोस्ट कोड मिलाकर एजुकेशनल डिपार्टमेंट की बात करी है ना, जिसके लिए हमने आ, बात की है एलिजिबिलिटी की, है ना, एजुकेशन क्वालिफिकेशन की। आगे हम बात करेंगे इसी के एग्जाम पैटर्न के बारे में। तो एग्जाम पैटर्न सबके लिए अलग है, है ना, किसी में किस तरह का एग्जाम होने वाला है, किसी में किस तरह का, वो भी हम समझेंगे। तो ये तो बात हुई सिर्फ एजुकेशनल डिपार्टमेंट की। आगे बात करते हैं दूसरे डिपार्टमेंट की, जैसे कि 44 में हमको 44 वाले पोस्ट कोड में हमको दे रखा है एलडीसी, है ना, डिपार्टमेंट क्या है, म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन ऑफ दिल्ली, है ना। इसमें यहाँ पर वैकेंसी दे रखी है, ये टोटल वैकेंसी है आपकी 278। काउंसलर की एक वैकेंसी है जिसमें 50 वैकेंसी है। ये आप यहाँ पर रिजर्वेशन के हिसाब से और टोटल वैकेंसी देख सकते हैं। तो ये तो हुई अलग-अलग डिपार्टमेंट की अलग-अलग वैकेंसी, है ना। अब बात करते हैं इनके एजुकेशन क्वालिफिकेशन की। जैसे कि एलडीसी की बात करें यानी कि 44 पोस्ट कोड की बात करें जिसमें कि 278 वैकेंसी है, उसके लिए आपको क्या होना जरूरी है, class 10 high school with English typing 35 word per minute, है ना, आपको टाइपिंग आना चाहिए या फिर हिंदी टाइपिंग आना चाहिए 30 वर्ड पर मिनट, सिर्फ क्लास 10 होना चाहिए और टाइपिंग आना चाहिए। तो आप ये 278 जो वैकेंसी है उसके लिए एलिजिबल हैं। ये बहुत अच्छी बात है। इसके बाद बात करते हैं काउंसलर की। काउंसलर बोल रहा है कि बैचलर और master degree in psychology and applied psychology, psychology में आपका बैचलर मास्टर डिग्री होना चाहिए। फिर बात करते हैं head clerk, bachelor degree in any stream with computer proficiency. तो कंप्यूटर प्रोफिशिएंसी यानी कि आपसे कोई सर्टिफिकेट मांग नहीं रहा है, सिर्फ आपके पास थोड़ा सा कंप्यूटर का नॉलेज होना चाहिए और बैचलर डिग्री होनी चाहिए, उसके लिए आप हेड क्लर्क के लिए एलिजिबल है। फिर पटवारी का बोल रहा है, पटवारी में दस वैकेंसी है, bachelor degree in any stream in any recognise university. इसके अलावा अगर आप डिटेल, डिटेल इसकी जानकारी चाहते हैं तो आपको क्या करना है, मैंने डिस्क्रिप्शन में नोटिफिकेशन का लिंक दे रखा है, उस लिंक पे जाके जिस भी डिपार्टमेंट में पर्टिकुलर जिस भी वैकेंसी के लिए आप अप्लाई कर रहे हैं उसकी एजुकेशन क्वालिफिकेशन अलग से डिटेल में दे रखी है, ठीक है, बिल्कुल डिटेल में दे रखा है, वहाँ से जाके आप देख सकते हैं। ये मैं आपको ऊपर ऊपर बता रहा हूँ। अब चलते हैं नेक्स्ट बात करते हैं फीस की। ये बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर है। फीस कितनी होने वाली है इस एग्जाम के लिए? फीस होने वाली है हंड्रेड, हंड्रेड रुपीज़, वो भी किसके लिए? जनरल और ओबीसी के लिए, है ना, यानी सामान्य और पिछड़ा वर्ग के लिए। बाकी एस सी एस टी के लिए, है ना, एस सी एस टी और, और अदर जितने भी हैं उनके लिए इसमें कोई भी फीस नहीं होने वाली, जीरो फीस होने वाली। इसके अलावा आप फीस का जो, फीस का जो स्ट्रक्चर है वो पढ़ सकते हैं नोटिफिकेशन। अब बात करते हैं <clears throat> सबसे इंपॉर्टेंट बात करेंगे हम एग्जाम स्कीम की, क्योंकि एग्जाम स्कीम यहाँ पे बहुत कॉम्प्लिकेटेड है, है ना। कहीं काफ़ी लोगों को ये बात समझ में आ नहीं पा रही कि एग्जाम होगा कैसे। तो सबसे पहले समझते हैं कि इस नोटिफिकेशन में टीयर वन तरह की एग्जाम भी होने वाली है, यानी कि जिसमें सिर्फ एक पेपर होगा, और कुछ डिपार्टमेंट के लिए टू टीयर एग्जामिनेशन, यानी कि जिसमें दो दो पेपर होगा। इसमें एक पेपर होगा, इसमें एक प्लस एक यानी कि दो पेपर होंगे, ठीक है। अब बात करते हैं जरा, अब सबसे इंपॉर्टेंट बात क्या है, किस एग्जाम के लिए वन टीयर होगा और किस एग्जाम के लिए टू टीयर होगा, है? तो इसकी डिटेल आपको एनेक्सर फाइव में, एनेक्सर फाइव में जिस भी वैकेंसी, जिस भी डिपार्टमेंट के लिए आप अप्लाई कर रहे हैं उसकी डिटेल दे रखी है एनेक्सर फाइव में कि उसमें टीयर वन होगा, टीयर वन टाइप का होगा या टीयर वन प्लस वन यानी कि टीयर टू टाइप का होने वाला है, यानी जिसमें दो टीयर होने वाले हैं। इसकी डिटेल वहाँ दे रखी है, है ना। तो मैं आपको बताऊंगा टीयर वन में क्या होगा और टीयर टू टाइप के एग्जामिनेशन में क्या होगा। इसके अलावा इन, इन्होंने पोस्ट को टेक्निकल और जनरल में बांट रखा है, है ना, दो कैटेगरी में बांट रखा है कि कुछ पोस्ट हैं जो टेक्निकल है और कुछ पोस्ट है जो कि जनरल है। इसकी डिटेल भी आपको एनेक्सर फाइव में मिल जाएगी, ठीक है। अब जरा आगे बात करते हैं, एक सेकंड। हाँ, सबसे पहले हम टीयर वन की बात करेंगे।
टीयर वन, देखिए ये यहाँ पर जो डिटेल दे रखी है हमको, ये उस टीयर वन की, वन टीयर एग्जामिनेशन की दे रखी है, मतलब वो वाला पेपर जिसमें सिर्फ टीयर वन होगा, जिसमें सिर्फ क्या होगा, टीयर वन, वो पोस्ट जिसमें सिर्फ टीयर वन होगा उसका सिलेबस है। ध्यान से देखिएगा, जनरल अवेयरनेस यानी कि आपकी सामान्य जागरूकता, जनरल इंटेलिजेंसी यानी कि जो आपका रीजनिंग वाला पार्ट होता है, ये आपका अरिथमेटिक और न्यूमेरिकल एबिलिटी यानी मैथ्स वाला पार्ट हो गया। इसके अलावा यहाँ पर हिंदी और इंग्लिश है ना, दोनों लैंग्वेज का टेस्ट होने वाला है, यानी कि पांच, पांच सब्जेक्ट तो होने ही वाले हैं, पांच पार्ट तो इसके होने ही वाले हैं। अब ध्यान से देखिए सेक्शन बी दे रखा है इसने, section B applicable only for one tier technical है ना, टेक्निकल टाइप ऑफ जॉब है ना, यानी कि जो टेक्निकल जॉब है उसके लिए ही एप्लीकेबल है सेक्शन टू। मतलब सबसे पहले आपको क्या करना है, आपको देखना है कि आपका जो डिपार्टमेंट में आपने जो, जिस डिपार्टमेंट में आपने अप्लाई किया है उसमें टीयर वन टाइप हो रहा है या टीयर टू टाइप हो रहा है, है ना। फिर उसके बाद आपको देखना है कि वो आपका जनरल में आता है या टेक्निकल में आता है। अगर आपका जनरल में आता है और टीयर वन टाइप का है तो सिर्फ आपको पेपर वन देना है और इतना इतना देना है। अगर आपका टीयर वन में आता है, एक सेकंड, अगर आपका टीयर वन में आता है और साथ में वो टेक्निकल है तो आपको सेक्शन बी भी देना पड़ेगा, सेक्शन ए देना पड़ेगा और सेक्शन बी देना पड़ेगा, ठीक है। इसके बाद हम बात करें थे, करते हैं टीयर टू की। ये तो ये टीयर वन की बात हुई। देखिए फिर से एक बार यहाँ पर समझाता हूँ। टीयर वन ऐसे एग्जाम जिसमें सिर्फ एक ही पेपर होगा, उसमें अगर, अगर आपका जनरल है ना, जनरल पोस्ट है, टेक्निकल नहीं है, नॉन टेक्निकल है, तो सिर्फ सेक्शन ए, और अगर टेक्निकल है तो उसमें section A plus section B दोनों आपको देने होंगे और पेपर होगा सिर्फ एक, लेकिन दो सेक्शन आपको मिलेंगे। टेक्निकल में सिर्फ आपको एक सेक्शन मिलेगा। अब बात करते हैं अपन ऐसे एग्जाम्स जो कि टीयर टू, टू टीयर वाले हैं, मतलब कि दो दो पेपर होने वाले हैं, है ना। अब ये कैसे हैं जिसमें दो दो पेपर होने वाले हैं, यहाँ पर कितने पेपर होने वाले हैं, दो पेपर, यानी कि एक पहला पेपर होगा फिर एक दूसरा पेपर होगा, है ना। इसको हम ऐसे लिख देते हैं। अब आपको समझना है ये वो वाले एग्जामिनेशन है जो जिसमें दो टीयर होगा। तो सिलेबस अब दो टीयर होगा तो पहला टीयर होगा, तो पहला टीयर होगा तो बोल रहा है कि पहला टीयर बिल्कुल सिलेबस किसकी तरह होगा, सेक्शन ए की तरह। ध्यान, ध्यान दीजिए, वहां पे सेक्शन ए भी था, सेक्शन बी भी था, लेकिन वो किस, किसके जैसा होगा, सिर्फ सेक्शन ए की तरह, है ना। सिर्फ देखो यहाँ लिखा जनरल एग्जामिनेशन, क्योंकि टेक्निकल वाला नहीं है तो सेक्शन ए जितना सिलेबस है उतना ही होगा। अब इसके अलावा आपको टीयर टू एग्जाम भी देना पड़ेगा, यानी पेपर, दूसरा पेपर यानी दूसरा लेवल आपको देना पड़ेगा, जिसमें पेपर वन और पेपर टू। पेपर वन में आपको पहले पे दे रखा है रीजनिंग, फिर मैथ्स है, इसके अलावा जनरल अवेयरनेस इसने बोला है with special emphasis on history, culture, demography, geography, economic of Delhi, है ना, दिल्ली के बारे में पूछना चाहेगा वो। Administrative setup and government governance in NCT of Delhi, मतलब दिल्ली के बारे में थोड़ा खास एम्फेसिस रहेगा। इसके अलावा इंग्लिश लैंग्वेज और कंप्यूटर प्रोफिशिएंसी, ये सारी चीज़ें पार्ट टीयर टू के पार्ट वन में होगी। और पार्ट टू की बात करें तो पार्ट टू में डिस्क्रिप्टिव होगा। डिस्क्रिप्टिव मतलब कि ऑब्जेक्टिव टाइप नहीं होगा, मतलब आपको लिखना पड़ेगा, ऐसे लिखना पड़ेगा इंग्लिश में और लेटर राइटिंग लिखनी पड़ेगी इंग्लिश में ही, है ना। इस तरह से होने वाला है टू टीयर वाला एग्जामिनेशन, ठीक है। आई होप कि आपको एग्जामिनेशन का पैटर्न समझ में आया होगा, है ना। एज लिमिट क्या होने वाली, तो नोटिफिकेशन में हर एक डिपार्टमेंट के लिए, हर एक पोस्ट के लिए अलग अलग एज लिमिट दे रखी है, है ना। एज लिमिट तो आपको नोटिफिकेशन में से देख लेना चाहिए, है ना। एज लिमिट आपको हर डिपार्टमेंट के हर एक पोस्ट के लिए अलग अलग एज लिमिट दे रखी है। एज रिलैक्सेशन की बात हम कर सकते हैं, कितना रिलैक्सेशन मिल रहा है यहाँ पर। एस एस सी एस टी को फाइव ईयर्स, ओ बी सी को three years, P W D ten years, P W D plus S C S T fifteen years, P W D plus O B C thirteen years. इस तरह से आपको क्या मिल रहा है यहाँ पर रिलैक्सेशन। इसके अलावा हम बात करते हैं, मैंने आपको बता दिया है डेट, डेट बहुत इंपॉर्टेंट थी। डेट क्या थी, पच्चीस मई, ट्वेंटी फाइव मई को, ट्वेंटी फाइव मई को एप्लीकेशन स्टार्ट हो रहा है और ट्वेंटी फोर जून को ये ख़त्म हो जाएगा। आई होप कि आपको इस वीडियो से नोटिफिकेशन की कंप्लीट डिटेल्स मिली होगी और इस वीडियो को देखने के बाद आपको नोटिफिकेशन पढ़ने में अब आसानी होगी, क्योंकि नोटिफिकेशन पढ़ना बहुत ज़रूरी है। जिस भी डिपार्टमेंट, जिस भी वैकेंसी के लिए आप अप्लाई कर रहे हैं उसके लिए नोटिफिकेशन एक बार ज़रूर पढ़ें। नोटिफिकेशन की लिंक जो है हमने डिस्क्रिप्शन में दे रखी है, डिस्क्रिप्शन में जाके नोटिफिकेशन डाउनलोड कर सकते हैं और इस वीडियो को देखने के बाद आपके लिए नोटिफिकेशन पढ़ना आई होप कि आसान रहा होगा। तो आज के लिए इतना ही काफ़ी है। मिलते हैं हम अगले वीडियो में, अगली सीरीज़ में, अगली नोटिफिकेशन जब आने वाला है तब। अगर वीडियो आपको पसंद आता है तो वीडियो को लाइक करना है, शेयर करना है, सब्सक्राइब करना है, बांटना है ढेर सारा प्यार। तो अब लेते हैं हम इजाज़त, बहुत बहुत धन्यवाद।